आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ, अभी राउटनोट करें। परमाडू करमांक होता है, नाइट्रोजन का तीन इलेक्ट्रों ने जोड़ लिया, तो कितने होगा है, तीन माइनस है, तीन इलेक्ट्रों ने ले लिया, साथ तीन, दस इलेक्ट्रों, ओर टू माइनस की बात करें, तो आठ इलेक्ट्रों होते हैं, बाहरी पूरे मतलब इ एलेक्ट्रोन, दो एलेक्ट्रोन से जोड लिया, कुल कितने एलेक्ट्रोन होगे, 10 एलेक्ट्रोन, ठीक है, फिर हमारा F- है, F- है, Na+, Mg2+, Al3+, प्लॉरीन का प्रमाड़ उक्रमंग 9 होता है, माइनस है, एक एलेक्ट्रोन इसने ले लिया, कुल कितने एलेक्ट्रोन, 10 एलेक्ट्रोन, Sodium का प्रवड़ो करवा 11 होता है, एक electron इसने दे दिया, एक प्लस चिन है, इसलिए 10 electron यहाँ है Mg2 plus 12 होता है, पूरा इसने 2 electron दे दिया, कुल 10 electron हो गए Al3 में पूरा 13 electron होते हैं, 3 plus है, तीन दे दिया, इसलिए कुल कितने हो गए 10 electron हो गए तो सब में 10 electron है, ठीक है, यह इसलिए कैसी इस प्रसीज है, ठीक है, यह सम इलेक्ट्रोनिक इस प्रसीज है, ठीक है, यह सब ही सम इलेक्ट्रोनिक ठीक है, इस प्रसीज है, यह इन में समानता है, ठीक है, सम इलेक्ट्रोनिक इस प्रसीज है, खावल इन्हें आयनिक तरिज्जा के बढ़ते करमें विवस्तित कीजिए, ठीक है, दीक है, सब में 10 electron है, अब हमें आयनिक तरिज्जा के बढ़ते करमें विवस्तित करना है, तो आपको एक बाद बता दू, अगर रिडावेज जादा होगा, ठीक है, अगर इलेक्ट्रोन समान है, तब अगर रिडावेज जादा होता है, तो आयनिक तरिज्जा क्या होती है, आयनिक तरिज्जा भी ज्यादा होती है ठीक है यह चीज आपको ध्यान में रखना है और अगर धनावेश ज्यादा होता है धनावेश अकर ज्यादा होगा तो आयनिक द्रिज्या क्या होगी कम होगी यानि कि धनावेश समानुपाती होगा किसके आयनिक द्रिज्या के ठीक है यह चीज आमें ध् 3 plus में, तो सबसे बढ़ते वे करब में विवस्तित करना है, ठीक है, तो सबसे कम किसका हो गया, आयनिक तरीजिया, अल 3 plus की, इसे थोड़ा ज़्यादा, फिर Mg 2 plus है, तो Mg 2 plus की, Al 3 plus से, ज़्यादा हो गया, आयनिक तरीजिया, फिर Na plus है, एक धन आवेस है सिर्फ, तो इसकी Mg से और Al से, Al 3 plus और Mg 2 plus से ज़्यादा हो की, फिर क्या है, फिर हमारा F minus, O2 minus, N3 minus बचा, तो यहाँ पर रीड आवेस ज़्यादा, आयनिक तरीजिया ज़्यादा, रीड आवेस कम, आयनिक तरीजिया कम, तो इसकी हो गई, फिर उसके बाद F O2 minus, उससे ज़्यादा है, फिर N3 minus है, तो सबसे ज़्यादे N3 minus की, यह हमारा किसका ओडर हो गए, यह हमारा आवेस आवेस तरीजिया का बढ़ते करम में हमने लिख दिया, ओके, यह हमारा काखा हल हो गया, यह हमारा, थैंक्यू,